Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपसे का सिमरी एक नई वीडियो में। तो आपको आज की इस वीडियो में हम फाइनली बात करने जा रहे हैं I am not robot Korean drama के बारे में, जिसको अब जाकर के मैंने पूरी तरीके से देख करके खत्म कर दिया है, जो कि आपको हिंदी डब्ड लैंग्वेज में मिल जाएगा, वो भी MX PLAYER के प्लेटफॉर्म पर, जिसको MX PLAYER ने आपके लिए पूरी तरीके से फ्री में अवेलेबल कराया है। तो देखो, इस ड्रामा को देखने के लिए आपको इसके सेवन के टोटल सोलह एपिसोड देखने पड़ेंगे और जो हर एक एपिसोड के लिए एक एक घंटे का राउंड रख करके आपको प्रेजेंट की गई है। तो देखो, अब मैंने इस ड्रामा को पूरी तरीके से देख करके खत्म कर दिया। तो एक्चुअली में ड्रामा मुझे कितना अच्छा लगा है, कितना बुरा लगा है, आज की इस वीडियो में यही एग्जैक्टली मैं आपको बताऊंगा। और इन केस अगर आप इस ड्रामा की कास्ट के फैन रहे हो तो डेफिनेटली आपसे एक छोटी सी रहेगी कि इस वीडियो को शुरू लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। और इन केस अगर आपने अभी तक ये ड्रामा देखा नहीं है तो डेफिनेटली ये वीडियो आज की आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। प्लॉट की बात करें तो देखो, इस ड्रामा की जो कहानी है वो फॉलो करती है किम मिन के कैरेक्टर को, जो कि एक काफी अमीर लड़का है और साथ साथ एरोगेंट टाइप का है। I mean वो किसी की भी परवाह नहीं करता है और उसको एक अजीब तरह की इलनेस होती है, जिसकी वजह से अगर वो किसी आदमी या फिर किसी औरत के फिजिकल कांटेक्ट में आता है तो उसको अजीब तरह के रिएक्शंस होने लगते हैं, जिसकी वजह से उसको काफी चीजों का सेक्रीफाइस करना पड़ता है, इवन अपने आप को भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस देना पड़ता है। दूसरी तरफ जो कहानी है इस ड्रामा की फॉलो करती है जोजी के कैरेक्टर को, जो कि किम मिन के कैरेक्टर से पूरी तरीके से अपोजिट होती है। सो जब ये दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तो इनकी लाइफ में क्या ट्विस्ट टर्न आते हैं, और जब किम मिन को एजी थ्री के बारे में पता चलता है तो उसकी लाइफ की जो सिचुएशंस हैं वो कैसा मोड़ लेती हैं, इन्हीं साइड्स को जानने के लिए आपको इस ड्रामा को शुरू से लेकर के अंत तक देखना पड़ता है। अब अगर मुझे इस ड्रामा को एक लाइन में डिफाइन करना होगा तो बस मैं इतना ही बोलूंगा, फैंटास्टिक। ड्रामा की कहानी की जिस हिसाब से राइटिंग की गई है वो आपको साईफाई का टच प्रेजेंट करती है, कॉमेडी का एंगल प्रेजेंट करती है और आपको कैरेक्टर के बीच में बढ़िया तरीके से रोमांस को प्रेजेंट करती है। कैरेक्टर ने जिस हिसाब से अपनी परफॉर्मेंस को प्रेजेंट किया है इस ड्रामा में, आप उनके क्यूटनेस के साथ साथ आप उनके परफॉर्मेंस के पूरी तरीके से दीवाने हो जाओगे। इमोशनल टच को भी जिस हिसाब से इस ड्रामा के डायरेक्टर ने स्क्रीन प्ले पर प्रेजेंट किया है वो डेफिनेटली आपको अंदर से फील होगा। ड्रामा की जो वर्ल्ड बिल्डिंग की गई है वो काफी खतरनाक तरीके से की गई है, जिसकी वजह से काफी बड़ी बड़ी साईफाई मूवीज की याद दिलाती है। ड्रामा के जो ट्विस्ट टर्न है और जो इसमें आपको एक मिस्ट्री देखने को मिलती है और जिस हिसाब से ये ड्रामा एक लाइट वे से डार्कर वे में जाता है, उसकी जो डिटेलिंग आपको देखने को मिलती है वो डेफिनेटली आपको पूरी तरीके से सरप्राइज कर देगी। निगेटिव थिंग की बात करें तो इस ड्रामा की जो कहानी वो एक नॉर्मल ऑडियंस को अट्रैक्ट करेगी, लेकिन इस जनर पर जिन लोगों ने ढेर सारी वेब सीरीज या मूवीज देख रखी हैं उनको थोड़ा सा ये प्रेडिक्टेबल टाइप की फील होगी। बाकी मैं बस इतना ही बोलूंगा कि अगर आप एक जबरदस्त कोरियन ड्रामा देखना चाहते हो जिसमें आपको बढ़िया रोमांस देखने को मिले, आपको बढ़िया साईफाई का एंगल देखने को मिले, तो डेफिनेटली मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आपको इस ड्रामा को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। आपको ड्रामा MX PLAYER के प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा, वो भी फ्री में। अगर बात करें मेरी तो यार देखो मैंने इस ड्रामा को काफी अच्छे से एंजॉय किया है, इसलिए मैं इस ड्रामा को ओवरऑल जज करते हुए रेट करूंगा फोर आउट ऑफ फाइव स्टार। तो अगर आपने इसको देख लिया कमेंट्स में बताना कि आपको ये ड्रामा कैसा लगा है, और इनके साथ आपको मेरी आज की वीडियो कहीं से भी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दो, ऐसी वीडियो देखना पसंद तो चैनल को SUBSCRIBE कर दो। मैं फिर से मिलता हूं नई वीडियो में, टिल then bye bye.